हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं क्लास टेंथ वालों के लिए दोस्तों सेकेंडरी सेंटअप एग्जामिनेशन 2022 के लिए जितने भी छात्र आने वाले बोर्ड परीक्षा में शामिल होने वाले हैं। यहाँ पे दोस्तों आप सभी का सेंटअप परीक्षा चल रहा है, ठीक है ना, उसी का हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन पेपर लेकर आ रहे हैं दोस्तों। जितने भी छात्र यहाँ पे एग्जाम्स दिए हैं या फिर देने वाले हैं उन सभी छात्रों के लिए वीडियोज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। और जो भी छात्र एग्जाम दे चुके हैं आप लोग को पता भी चल जाएगा दोस्तों कि इस तरीके के लेवल रहते हैं क्वेश्चन में। सेंटअप परीक्षा भी इसलिए लिया जाता है ताकि आप बोर्ड परीक्षा का प्रिपरेशन जो है और अच्छे तरीके से करें और क्वेश्चंस का लेवल जो है वो जान पाए, ठीक है ना। ये प्रश्न कोड ए है दोस्तों यहाँ पे, है ना, सामाजिक विज्ञान Social Science के यहाँ पे हम लोग पूरी जानकारी लेते हैं क्वेश्चन आंसर का, ठीक है। क्वेश्चन के साथ आंसर मैं बताने वाला हूँ। टोटल अस्सी ऑब्जेक्टिव रहेंगे जिसमें आपको चालीस का जवाब देना है दोस्तों, और यहाँ पे बत्तीस सब्जेक्टिव रहेंगे जिसमें से आपको सोलह का जवाब देना है, ठीक है ना। फिफ्टी परसेंट आपको सिर्फ जवाब देना है, ठीक है। तो चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ दोस्तों, एक एक प्रश्न यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेंगे आप सभी के एग्जाम्स के लिए, तो बने रहना। और यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चन आप लोगों को डायरेक्ट एग्जाम फाइनल एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं। वीडियो को लाइक कर लीजिएगा दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरीके से आप लोगों को क्लास टेंथ वालों के लिए जितने भी चीज़ मैं आप लोग लेकर आऊँ तो आपको नोटिफिकेशन जो है मिलता रहेगा। चलिए सेक्शन ए हम लोग देखते हैं सबसे पहले ऑब्जेक्टिव पार्ट को। पहला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, फटाफट हम लोग यहाँ पे समय कम है, ठीक है ना, और आंसर आप लोगों को यहाँ पे देते चलना है कमेंट बॉक्स में, या फिर जानते होंगे कितना सही वो आप लोग कमेंट्स करके बताना। पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसका योगदान सकल घरेलू उत्पाद में सर्वाधिक होता है? प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए दोस्तों, सकल घरेलू उत्पाद में जब जब भी बात आएगा तो ये टर्शियरी मतलब तृतीय क्षेत्र जो है ना, सही उत्तर हो जाएगा एक का C correct. Second number question है कि कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का गुण नहीं है? तो देखिए दोस्तों, ये कीमत यंत्र जो है ना, ये पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का गुण नहीं है। साधनों का निजी स्वामित्व, निजी लाभ और सामाजिक कल्याण, ये सारे अर्थव्यवस्था का गुण है, लेकिन कीमती यंत्र जो है ये आपका पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का गुण नहीं माना जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, थर्ड नंबर। कहा गया है दोस्तों आपका कि बिहार की अधिकतम जनसंख्या जीविका के लिए किस पर निर्भर है? तो आप लोगों को पता ही होगा दोस्तों कि कृषि है ना, खेती बिहार की सर्वाधिक जनसंख्या जो है इसी पर निर्भर है अपना खेती के लिए, है ना, क्योंकि जॉब यहाँ पे है नहीं ज़्यादा। तो सही उत्तर यहाँ पे तीन का ए। चार नंबर है कि बैंक का एजेंसी कार्य है, तो बैंक का जो एजेंसी कार्य होता है वो बीमे की किस्त का भुगतान करना होता है, तो सही उत्तर यहाँ पे चार का सी यहाँ करेक्ट हो जाएगी। कहा गया भारत के किस राज्य में प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? देखिए दोस्तों, सबसे छोटा यहाँ पे, मतलब सबसे छोटा नहीं बोल सकते हैं, लेकिन छोटा राज्य है गोवा, ठीक है ना, भारत के। तो यहाँ पे सर्वाधिक आय जो है ना प्रति व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा है ना, और सबसे कम बिहार की है। तो पाँच का सही उत्तर डी करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे सर्वाधिक की जगह अगर कम रहता तो बिहार आंसर हो जाता।
अगला है दोस्तों कि भारत में नई आर्थिक नीति कब लागू गई थी? तो देखिए भारत में आर्थ, नई आर्थिक नीति जो लागू की गई थी वो लागू उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में, तो छः का सी करेक्ट हो जाएगी। फटाफट हम लोग करते हैं दोस्तों। यहाँ पे कहा गया है कि राष्ट्रीय मानव विकास में किस राज्य का स्थान सर्वोच्च है? तो राष्ट्रीय मानव विकास में जो सबसे ज़्यादा है वो केरल का है, तो सही उत्तर यहाँ पे सात का बी करेक्ट हो जाएगी। आठ नंबर है दोस्तों कि सिंगापुर की मुद्रा का क्या नाम है? तो देखिए सिंगापुर की जो मुद्रा का नाम है वो सिंगापुरी डॉलर है ना, डॉलर में बात होता है दोस्तों वहाँ पे, है ना, जैसे अमेरिका का, कनाडा का, है ना। तो सही उत्तर यहाँ पे आठ का बी करेक्ट हो जाएगी। रूस का रूबल हो जाता है, है ना, सऊदी अरब में रियाल चलता है दोस्तों। अगला है कि किस वित्तीय संस्थान द्वारा साख सृजन किया जाता है? देखिए साख सृजन जो है ना वो कॉमर्शियल बैंक मतलब व्यापारिक बैंक, सॉरी हाँ कॉमर मतलब व्यापारिक बैंक के द्वारा यहाँ पे सृजन किया जाता है। तो नौ का सही उत्तर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों कि किसने कहा मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती है? देखिए अर्थव्यवस्था का क्वेश्चन है दोस्तों ये, तो ये कहा गया था हॉर्टले विदर्स के द्वारा। हॉर्टले विदर्स ने कहा था कि मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती है। तो दस का सही उत्तर सी। अगला है दोस्तों अलेवन नंबर की भारत में सर्वाधिक रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने वाला क्षेत्र कौन सा है? तो सही उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों आपका प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक या फिर तृतीयक। तो ये हो जाएगा तृतीयक, क्योंकि तृतीयक क्षेत्र में दोस्तों आता है खेती, कृषि, ये सारे, तो सर्वाधिक रोजगार उपलब्ध यहीं से होते हैं ना। ऑप्शन नंबर ग्यारह का सी। अगला है दोस्तों यहाँ पे कि विश्व का सर्वाधिक रोजगार प्रदान करने वाला कार्यक्रम क्या है? देखिए विश्व का सर्वाधिक रोजगार प्रदान करने वाला जो कार्यक्रम है दोस्तों ये है मनरेगा, है ना, जो भारत में चला जाया जाता है दोस्तों मनरेगा। तो सही उत्तर यहाँ पे बारह का बी करेक्ट हो जाएगी। हालांकि इतना फ़ायदा होता नहीं है गरीबों को, है ना, गरीबों के लिए लाया गया था और अभी भी यह चल ही रहा है। तेरह नंबर है कि सरकार द्वारा लगाए गए अनावश्यक नियंत्रणों तथा प्रतिबंधों को हटाना क्या कहलाता है? उसको हम लोग बोलते हैं उदारीकरण। क्या बोलते हैं दोस्तों? उदारीकरण, लिबरलाइजेशन। अगला है कि विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ का सदस्य कब बना? भारत जो है दोस्तों वो विश्व व्यापार संगठन का जो सदस्य बना वो उन्नीस सौ पंचानवे बना। तो सही उत्तर यहाँ पे चौदह का एक करेक्ट हो जाएगी। पंद्रह है दोस्तों कि भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब हुई? तो देखिए भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की जो घोषणा हुई थी वो हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ छियासी में। कब हुई थी? उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। चलिए नेक्स्ट है हमारे पास कि योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? देखिए योजना आयोग, आयोग जो था दोस्तों उसका प्रथम अध्यक्ष जो थे वो थे दोस्तों आपका पंडित जवाहर, क्योंकि योजना आयोग के जो अध्यक्ष होते वो भारत के प्रधानमंत्री ही होते। जैसे अभी योजना आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो नरेंद्र मोदी जी, ठीक है ना। योजना आयोग को अब बदल के कर दिया गया है दोस्तों आपको नीति आयोग में, ठीक है ना। तो सोलह का सही उत्तर डी करेक्ट हो जाएगी। नेक्स्ट है कि भारत में किस प्रकार की अर्थव्यवस्था पाई जाती है? तो देखिए मिश्रित अर्थव्यवस्था पाई जाती है, क्योंकि सारे तरह के यहाँ पे अर्थव्यवस्था होती है। तो सत्रह का सी करेक्ट हो जाएगी।
अठारह नंबर है दोस्तों कि poverty and un British rule in India पुस्तक किसने लिखी? तो ये जो लिखे हैं दोस्तों इसका नाम है आपका दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी जी के द्वारा ये लिखा गया है पुस्तक। फटाफट आंसर करते चलेंगे। बंगाल विभाजन कब हुआ था? तो 1905 में हुआ था, सभी को पता होगा 1905 ईस्वी में लॉर्ड कर्जन के समय में बंगाल विभाजन हुआ था। अगला है दोस्तों कि मेजनी का संबंध किस संगठन से था? देखिए मेजनी का जो संबंध था ना ये कार्बोनरी संगठन से था, तो सही उत्तर यहाँ पे बीस का बी करेक्ट हो जाएगा, है ना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि यूनान को स्वतंत्रता कब मिली थी? यूनान को जो स्वतंत्रता मिली थी दोस्तों ये मिल, मिला था आपको 1832 ईस्वी में, तो सही उत्तर इक्कीस का बी। नेक्स्ट है बाईस नंबर, कहा गया कि सेडाउन के युद्ध में किसकी पराजय हुई? तो सेडाउन के युद्ध में जो पराजय हुआ था वो फ्रांस की हुई थी, तो सही उत्तर बाईस का ए करेक्ट हो जाएगी। तेईस नंबर है दोस्तों कि रूस में ड्यूमा का गठन कब हुआ था? तो रूस में जो ड्यूमा का गठन हुआ था दोस्तों सही उत्तर उन्नीस सौ पाँच करेक्ट हो जाएगी। अगला है कि अप्रैल थीसिस किसने पेश की? तो अप्रैल थीसिस जो पेश किया था दोस्तों वो किया था लेनिन ने, सही उत्तर यहाँ पे चौबीस का डी। पच्चीस नंबर है कि विश्व का पहला समाजवादी देश कौन है? तो विश्व का सबसे पहला समाजवादी देश जो है वो रूस है आपका, सही उत्तर पच्चीस का ए करेक्ट हो जाएगी। कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? तो कार्ल मार्क्स का जन्म जो हुआ था दोस्तों वो जर्मनी में हुआ था, तो छब्बीस का क्या हो जाएगा? सही उत्तर सी हो जाएगा। अगला है यहाँ पे वियतनाम की राजधानी कहाँ है? तो वियतनाम की राजधानी हनोई है, तो सही उत्तर सत्ताईस का ए। अगला है कि किस समझौते के तहत वियतनाम को दो भागों उत्तरी वियतनाम और दक्षिणी वियतनाम में बांटा गया था? तो अट्ठाईस का सही उत्तर हो जाएगा सी, जेनेवा समझौता में। उनतीस नंबर है दोस्तों कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की घोषणा की गई थी? तो ये कांग्रेस का जो था वो लाहौर अधिवेशन में किया गया था, उनतीस का ए करेक्ट हो जाएगी। चलिए तीस नंबर है दोस्तों, कहा गया कि धरासना में किनके नेतृत्व में नमक सत्याग्रह हुआ था, है ना। तो धरासना में किनके नेतृत्व में नमक सत्याग्रह हुआ था? तो इसका नाम था दोस्तों सरोजिनी नायडू, सही उत्तर तीस का सी करेक्ट हो जाएगी। इकतीस है दोस्तों कि ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना हुआ था अठारह सौ छियासठ में। अगला है कि गदर पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो गदर पार्टी की जो स्थापना किया था दोस्तों तो सही उत्तर हो जाएगा आपका गुरदयाल सिंह, सही उत्तर बत्तीस का एक करेक्ट हो जाएगी, या लाला हरदयाल, ठीक है। चलिए थर्टी थ्री नंबर है कि Tata iron and steel company की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सात ईस्वी में हुआ था, तो तैंतीस का एक करेक्ट हो जाएगी। थर्टी फोर है कि स्पिनिंग म्यूल का आविष्कार किसने किया था? तो स्पिनिंग म्यूल का जो आविष्कार किया था दोस्तों ये सैमुअल क्रॉम्पटन, सही उत्तर यहाँ पे थर्टी फोर का बी करेक्ट हो जाएगी। थर्टी फाइव नंबर है दोस्तों कि सामंती व्यवस्था के स्थान पर किस प्रकार की शहरी व्यवस्था की प्रवृत्ति बढ़ी है? तो थर्टी फाइव, थर्टी फाइव का ए करेक्ट हो जाएगा प्रगतिशील।
अगला है दोस्तों थर्टी सिक्स नंबर के उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ उनतीस की मंदी का सबसे बुरा प्रभाव किस देश पर पड़ा था? तो थर्टी सिक्स का सही उत्तर सी हो जाएगा, संयुक्त राज्य अमेरिका पर। अगला है दोस्तों कि न्यू, न्यू डील का संबंध किस, किससे था? न्यू डील का संबंध, तो न्यू डील का जो संबंध था दोस्तों ये करेक्ट हो जाएगा आपका आर्थिक नीति से, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जो है की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुआ था 1945 में, तो सही उत्तर 38 का ए। चलिए 39 देखते हैं कि मुद्रण कला का आविष्कार कहाँ हुआ? तो चीन में हुआ था दोस्तों मुद्रण कला का आविष्कार। चलिए अगला है कि प्रथम पेपर मिल की स्थापना कहाँ हुई थी? तो ये हुआ था जर्मनी में, तो सही उत्तर यहाँ पे 40 का बी हो जाएगा। 41 नंबर देखते हैं दोस्तों कि 95 थीसिस के लेखक कौन है? तो देखिए 95 थीसिस के लेखक है दोस्तों मार्टिन लूथर, तो सही उत्तर यहाँ पे 41 का डी। 42 है कि संवाद कौमुदी किस भाषा का समाचार पत्र था? तो 42 का सही उत्तर ये हो जाएगा बांग्ला, ठीक है। 80 क्वेश्चन है दोस्तों जिसमें आपको 40 का जवाब देना है। अब देखिए रूसो कहाँ का दार्शनिक था? तो रूसो जो थे दोस्तों वो आपको फ्रांस का दार्शनिक था। अगला है कि गोलघर का निर्माण कब हुआ था? तो अंग्रेजों के द्वारा किया गया था सत्रह सौ छियासी ईस्वी में, है ना, बहुत साल, लगभग ढाई सौ साल पुराना। असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित हुआ? तो असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव जो हुआ था ये सितंबर 1920 कलकत्ता अधिवेशन में, ठीक है ना। चलिए अगला है कि ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किसने की? तो ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की जो स्थापना किया था ये क्या था? एम एन राय। किसने? तो एम एन रॉय। अगला है दोस्तों कि यंग इटली की स्थापना किसने की? तो मेजनी ने किया था यंग इटली की स्थापना। अगला है कि भारतीय संविधान सभा का गठन कब हुआ था? तो भारतीय संविधान सभा का जो गठन हुआ था दोस्तों यह था 1946 में, ठीक है ना, और लागू हुआ था 1950 में। निम्नलिखित में से कौन संघ सूची में है? देखिए शिक्षा, संचार, स्वास्थ्य, पुलिस। तो संघ सूची के अंतर्गत जो आता है वो पुलिस आता है, तो सही उत्तर यहाँ पे 49 का डी। अगला है 50 नंबर की संविधान संशोधन हेतु संसद के दोनों सदनों में कितना बहुमत आवश्यक है? तो 50 का सही उत्तर सी हो जाएगा दो तिहाई। अगला है दोस्तों कि राष्ट्रीय स्तर पर पंचायती राज प्रणाली की शुरुआत किस समिति की अनुशंसा पर हुई है? तो इक्यावन का सही उत्तर डी हो जाएगा बलवंत राय मेहता समिति पे। 50 नंबर है दोस्तों कि संविधान का कौन सा संशोधन विधेयक पंचायती राज प्रणाली से संबंधित है? तो 52 का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों बी, तिहत्तरवां संविधान संशोधन। अगला है दोस्तों कि पंचायती राज व्यवस्था का दूसरा स्तर निम्नलिखित में से कौन सा है? तो पंचायती राज स्तर का सबसे दूसरा स्तर जो है वो पंचायत समिति को माना जाता है। अगला है कि 1975 के आपातकाल के समय प्रधानमंत्री कौन थे? तो देखिए दोस्तों 1975 में जब आपातकाल लागू हुआ था तो उस समय के जो प्रधानमंत्री थे वो इंदिरा गांधी के दौरान हुआ था। तो सही उत्तर यहाँ पे चौवन का ए।
फिफ्टीन है दोस्तों कि चिपको आंदोलन का आरंभ किस राज्य से हुआ था? तो उत्तराखंड राज्य से हुआ था। तो सही उत्तर यहाँ पे पचपन का बी करेक्ट हो जाएगी। अगला है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय राजनीतिक दल है? देखिए राष्ट्रीय राजनीतिक दल जो है दोस्तों ये भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी है। तो सही उत्तर यहाँ पे फिफ्टी सिक्स का डी करेक्ट हो जाएगी। क्या हो जाएगा? डी। और ये बाकी जो है क्षेत्रीय पार्टी है दोस्तों, एक ही राज्य में ये सिमट जाता है, एक से दो राज्य में, ठीक है। चलिए अगला है कि सूचना का अधिकार आंदोलन कहाँ शुरू हुआ? तो सूचना का अधिकार आंदोलन सबसे पहले राजस्थान से शुरू हुआ दोस्तों। तो सही उत्तर यहाँ पे सत्तावन का ए करेक्ट हो जाएगी। अठावन देखते हैं कि महापौर का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो महापौर का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। कहा गया कि हरित क्रांति से किस राज्य को आर्थिक लाभ हुआ? तो हरियाणा, पंजाब और उत्तर प्रदेश, ठीक है, ये तीनों को हुआ, तो इनमें से सभी को। अगला है कि पानी के निजीकरण के विरुद्ध कहाँ संघर्ष हुआ? तो पानी के निजीकरण के विरुद्ध जो है दोस्तों ये बोलीविया में संघर्ष हुआ था। अगला है कि भारत में किस प्रकार की दलीय व्यवस्था है? तो बहुदलीय व्यवस्था है दोस्तों, कई सारे दल है यहाँ पे। माधव कुमार किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री है? तो माधव कुमार जो है दोस्तों ये आपका नेपाल के पूर्व प्रधानमंत्री है। अगला है कि भारत में प्रथम चीनी मिल की स्थापना किस राज्य में की गई थी? तो देखिए दोस्तों सबसे पहले जो उत्तर प्रदेश में किया गया था चीनी मिल की स्थापना। अगला है कि चरख का संबंध किस देश से था? तो चरख का जो संबंध है दोस्तों ये आपका भारत देश से था, ठीक है ना। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान जो है दोस्तों ये मध्य प्रदेश में है, तो इसे उत्तर यहाँ पे एक करेक्ट हो जाएगी। अगला है कि महासागरीय संसाधनों पर <clears throat> देश का आधिपत्य होता है कितने किलोमीटर तक? तो 200 किलोमीटर तक होता है, तो छियासठ का ए। सड़सठ है कि निम्नलिखित में से कौन स्वामित्व के आधार पर संसाधनों के वर्गीकरण का प्रकार नहीं है? तो सही उत्तर हो जाएगा सड़सठ का दोस्तों सी, नवीकरणीय, ठीक है ना। अगला है आपका कि किस नदी की उत्पत्ति अमरकंटक से हुई है? तो सही उत्तर यहाँ पे अड़सठ का सी हो जाएगा, सोन नदी। अगला है कि बिहार में कितना प्रतिशत कृषि क्षेत्र है, है ना, कृषि क्षेत्र के लायक है दोस्तों, तो सिक्सटी नाइन का ए सिक्सटी परसेंट। श्वेत क्रांति संबंधित किससे है? तो श्वेत क्रांति जो वो दूध से संबंधित है दोस्तों, सही उत्तर यहाँ पे सत्तर का सी। इकहत्तर है कि रबर की खेती के लिए कैसी जलवायु होनी चाहिए? तो रबर की खेती के लिए दोस्तों भूमध्य रेखीय जलवायु होनी चाहिए। अगला है कि कौन सी फसल रबी और खरीफ दोनों के रूप में उगाई जाती है? देखिए गेहूं हो गया रबी और चावल हो गया आपका खरीफ, ठीक है ना। और दोनों को यहाँ पे दोनों के रूप में अरंडी को यहाँ पे से उत्तर हो जाएगा कास्टर सीड। अगला है आपका कि दामोदर घाटी परियोजना का लाभ किन राज्यों को मिलता है? तो झारखंड और पश्चिम बंगाल को। तो सही उत्तर यहाँ पे ऑप्शन नंबर तिहत्तर का सी करेक्ट हो जाएगी। अगला है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन लौह अयस्क का एक प्रकार है? तो देखिए लिग्नाइट, हेमाटाइट, बिटुमिनस और पीट। तो लौह अयस्क के बारे में पूछा गया दोस्तों यहाँ पे, तो सही उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा? चौहत्तर का बी हो जाएगा, हेमाटाइट, है ना। अगला है कि टेक्सोल का उपयोग होता है, तो टेक्सोल का जो उपयोग हम लोग करते हैं दोस्तों वो कैंसर में करते हैं। अगला, बिहार का कौन क्षेत्र सूखा प्रवण है? क्या है दोस्तों? बिहार का कौन सा क्षेत्र जो है सूखा प्रवण है? तो छिहत्तर का सही उत्तर बी हो जाएगा, दक्षिण बिहार। अगला प्रश्न है कि भूकंप केंद्र के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी सतह पर स्थित केंद्र को हम लोग क्या कहते हैं? उसको हम लोग बोलते हैं अधिकेंद्र, एपी सेंटर। अगला है दोस्तों कि निम्नलिखित में से किसे सर्वाधिक खतरनाक सुखाड़ माना जाता है? तो उसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों मौसमी सुखाड़, है ना। अगला है कि बाढ़ से हानि होती है किसको? तो इनमें से सभी को, तो फसलों को भी, पशुओं को और भवनों को, इनमें से सभी को। लास्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन प्राकृतिक आपदा है? तो ये सुनामी जो है दोस्तों ये प्राकृतिक आपदा और बाकी ये मानव जनित आपदा है, ठीक है। तो अस्सी का सी करेक्ट हो जाएगी। दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे अस्सी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की जिसमें आपको चालीस का जवाब देना था। बताना कमेंट्स बॉक्स में दोस्तों आप लोग कितना सही करके आए हो, ठीक है। और इसी तरीके के आप लोग को सेंटअप एग्जाम में क्वेश्चन रहने वाले हैं या फिर दे चुके हैं, तो आप लोग मिलाइएगा जरूर कि कितना आप लोगों ने सही करके लिया। अब हम लोग यहाँ पे शॉर्ट आंसर टाइप पे और लॉन्ग क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, आप लोग को दिखा देता हूँ। देखिए ये हिस्ट्री का है यहाँ पे, ठीक है ना, आप लोग देख लेना एक एक प्रश्न। छः आप लोग को लघु उत्तर रहेंगे जिसमें तीन का जवाब देना है, ठीक है। और ये आपको यहाँ पे दो रहेंगे दीर्घ उत्तरीय जिसमें आपको एक का जवाब देना है। उसका बाद राजनीतिक विज्ञान आ गया, पॉलिटिकल साइंस देख सकते हो आप लोग। अर्थशास्त्र आ गया अब, भूगोल, आपदा प्रबंधन, ठीक है। चलिए।